का अथा हुं आज हम इसी टी के Öसे कि अज़े लेके चलते हैं और आज अज्बढ डिसक्रास करowana को दिसकेंडरी एम स्पार है और स्पार आपको बताता चलूं सेकेंडरी लोंग टर्म की ऊपर रहा और स्पारी ब्रहिट זो हो सके जैसे आप हार्डिस्क देख लें आपकी ऑप्टिकल ड्राइफ जिसे आप सीडी ड्राइफ कहते हैं उसे देख लें आपकी जो बेसिकली फ्लॉपी डिस्क ट्राइफ थी अब तो नहीं है बेसिकली यह पहले होती थी लेकिन यह भी आपके लिए पर्मनेंट बेसिस के आप स्टोर कर सकते हैं ठीक है लेट से अगर आपने एक डेटा को स्टोर किया और अगर आप एक साल बात भी अपना कंप्यूटर लगाएं तो जो डेटा आपने सेकंडरी मेमूरी के ओपर स्टोर किया होगा वो उसी तरह वहां पे मौजूद होगा राइट अच्छा एक बा बेसिकली डेटा को रीड राइट करने में टाइम लगता है ठीक है और यह रैम और रॉम से काफी ज्यादा कम एक्सपेंसिव होते हैं ठीक है अब हम डिसकस कर लेते हैं सेकंडरी मेमूरी कौन कौन सी हमारे पास पहले हमारे पास क्या थी एक फ्लॉपे डिस्क थी जिसको मतलब 80s या आप कहले 70s के जमाने में यूज किया जाता था 4 MB, 5 MB से ज्यादा कैपसिटी इसकी नहीं होती थी आजकल के दोर में तो यह मुकमल तोर पे खतम हो चुकी है इसको प्रॉपर एक केसिंग में रखा जाता था और इसके उपर एक फैबरिक की कोटिंग भी है इनके अंदर जो डेटा मुजूद है वो करप ना हो अगर इसके उपर डस्ट अगे इसके बाद हम डिसकस कर लेते हैं ऑप्टिकल डिस्क ड्राइव को अप्टिकल डिस्क ड्राइव जो है आजकल इसका भी इस्तिमाल बहुत ज्यादा कम हो चुका है इन फैक्ट आप अ आगे की तरफ रिवाल्व कर रही है ताकि डेटा की रीड रॉइट स्पीट को ज्यादा किया जा सकी इन डिवाइस के उपर रहते हुए वो तमाम तर शीज़ें पॉसिबल नहीं थी आप्टिकल डिस्क ड्राइव के अंदर अगर आप गोर करें क्या होता था कि आपको एक लेजर टाइप का बीन नजर आ रहा हुता था और शीज़ाइब के उपर के उपर आपको पिक्चर नजर आ रहे हैं इसके यह जो राउंड सरकल होता था इसके गिर्द एक एक सरकल और मौझूद होता था ठीक है तो उस सरकल के अंदर तमाम तर डेटा मौझूद होता था और यह laser beam basically उन dots को pick करता था data की सूरत में और इन dots को यानि के यह जो light beams है यह laser जब pick करता था basically तो इनको आगे electrical signals में generate किया जाता था और आगे further फिर इसको visual output यानि के audio video जिस किसम का भी data होता था वो convert करके screen पे show किया जाता था अब सबसे important और सबसे ज्यादा use होने वाला आज के दोर में जो हमारे पास component है that is hard disk तो hard disk थोड़ा सम डिटेल से पढ़ेंगे hard disk कौन सी बहतर है कौन सी बहतर नहीं है यह भी देखेंगे तो सबसे पहले आपको यह picture नज़र आ रही है यह आपकी hard disk है ठीक है और इसके अंदर यह जो goal basically आपको rim नज़र आ रहा है इसके अंदर तमाम तर डेटा मुझूद होता है और आपको देखें यह pin एक नज़र आ रही होगी तो यह pin क्या करती है basically यह pin आपके data को read करती है अब मिसाल के तोर पे देखें operating system आपकी logical drives बना देता है क्योंकि अगर आप physically देखें तो यह तो just एक plate है जिसके अंदर तमाम तर डेटा मुझूद है ठीक है तो आपका operating system क्या करता है logical drive बना देता है कोई drive D है E है C है ऐसे ही है तो यह क्यों बनाई जाती है मैं आपको questions में C D और E के अंदर right तो अब अगर एक user है वो D drive के उपर click करता है तो it means कि उसको जो data required है वो जो segments जो boundary बनाई होंगी D के लिए logically उन्हीं boundaries के अंदर अंदर उसको चाहिए right तो as compared हो कर यह हम drives ना बनाए तो क्या होगा data जो है वो उस pin को पूरी plate के अंदर read करना right और अगर उसको just D drive के अंदर ढूंड़ना है ठीक है तो उसको ज्यादा असानी होगी इसकी मिसाल ऐसे ही है let's say आप तीन भाई है ठीक है और आपके पास एक अलमारी मौजूद है ठीक है और उसके अंदर कोई divisions नहीं बनीवी कोई section मौजूद नहीं तो अगर तमाम तर भ अलग sections बने कि यह पहले भाई का section यह दूसरे भाई का और यह तीसे भाई का section ठीक है और उन्होंने अपने कपड़े अलग अलग करके रखें तो इसमें असानी क्या होगी अगर आपने specific चीज़ को ढूंड़ना है यह specific कपड़े को ढूंड़ना है तो आप अपने section के बेतर है तो जिस हार्डिस्क में वो मॉल्टेट प्लेट ज्यादा से ज्यादा राउंड लेगी एक मिनट में वह बैतर होगी अब देखें इसमें इस हार्डिस्क के जो यूनिट को मज़र किया जाता है वह basically rpms की basis पर किया जाता है rpms stands for round per minute ठीक है तो अगर एक हार्डि जल्दी रीट करेगी ठीक है उसमें जो speed है basically component की घूमने की जो speed है यानिके जो mounted plate है उसकी घूमने की speed ज्यादा है तो डेटा आपको जल्दी retrieve होगा राइट तो जिसकी rpm speed ज्यादा होगी वो डे हार्डिस्क बेदर होगी I hope so secondary memory आपको clear होगा इंशाला next class में अगले lecture के सा मुलाकात करते हैं तब तक के लिए stay tuned अला हाफिस